आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे सैंड्विच वो भी स्ट्रेट स्टाइल सैंड्विच बनाने के लिए यहां पे हमने 300 ग्राम लगबग आलू लिया यह मीडियम साइज का आलू है इसको हमने उबाल लिया और अगर आलू में आपके पानी है तो उसको फ्रिज में रख दीज़े और नहीं तो बस इस तरीके से उबालने के बार इसको हमको अच्छे से मैश करना है या फिर आप चाहिए तो कद्दू कस भी कर सकते हैं जो आपको इजी पड़े करने से क्या होगा ना कि एक भी इसमें गांटे नहीं पड़ेंगी और बहुत अच्छा मैश हो जाएगा क्योंकि सैंडविच में थोड़ी सी बहुत गांटे होती तो अच्छा नहीं लगता है अब यहां पर हमने कुछ सब्जी ली है जैसे एक छोटी शिम्ला मिर्शनी इसका बीज निकालके बहुत माहीन माहीन काट लिया एक बड़ा प्याज लिया इसको बारिक-बारिक काट लिया गाजर लिया इसको हमने छोटे-छोटे पीस में काट लिया आप चाहें तो कर सकते हैं और थोड़ी सी लिया है हरी मिर्च और एक मेडियम साइस का खीरा लिया इसको भी छोटा-छोटा काट लिया टमाटर एक बड़ा लिया इसको भी जमनी निकाला है और ऐसे ही काट लिया आप के जो सब्जी और खाते हैं तो वह भी आप डाल सकते हैं को ही दिक कर चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, आलू मैश करके हमने पहले ही रख लिया था, अब उसी में सारी सबजी को हम डाल दें, आप अगर इसमें स्वीट कॉर्न डालना चाहें, तो वो भी आप एक हलका सा कुबाल देखें, उसको भी डाल सकते हैं, मश्रूम खाएं, चुकंदर, ज कि वो हम आगे जब सर्फ करेंगे न, तो उस टाइम पर डालें, अब यहां पर हमने लिया है, एक चमच चाट मसाले, और एक चमच ही हमने डाला है, चिली फ्लेक्स, मेर्श की कॉइंटिटी आप अपने हिसाब से घटाईए बढ़ाईए, और नमक डालेंगे, थोड़ा सा यह ध्यान करना है कि चाट मसाले में भी नमक होता है, अब इसमें डालेंगे लगभग दो चमच बड़ा टोमेटो केचप, बहुत जबर्दस इस सेंड्विश का स्वादाता है, आप एक पर जरूर बनाईए और सबको खिलाईए, इफिन में ले जाईए, या कोई आने वा जब आप खाएंगे तो आपको खोड़ी बहुत अच्छा है, यहां पर हमने लिया है दो पीस ब्रेट, ब्रेट सॉफ्ट लेना है, आप चाहें तो कॉर्नर काट भी सकते हैं, और चाहें तो न भी काट सकते हैं, हम नहीं काटेंगे, और यह दो तीन चमच हमने लिया टोमे दूसी नहीं करेंगे, नहीं तो उससे क्या होगा ना कि फिर टेस्ट नहीं आएगा, अब दूसरी स्लाइस में हम लगा देंगे हरी चट्नी, अगर आप लेसन प्याज नहीं खाते हैं, तो आप प्याज को स्किप कर दीजे, और बिना लेसन वाली चट्नी आप बनाएगे, मेरे चैनल पर कई तरीके की चट्नी बनी हुई है, लेसन वाली, बिना लेसन वाली, जो आपको अच्छी लगे, उसका लिंक आपके स्कुरिंग प्यारा है, आप उस तरीके से बनाएगे, यहाँ पर हमने लिया है पनीर, इसको पतले सी स्लाइस कार्ट, अब इसके उपर हम जो स्टफिंग त्यार करके रखाता, इसको अच्छे से स्प्रेड करते हैं, अगर आपके पास इस में पनीर है, तो उसको भी पतला पतला काटके आप डाल साथे, और अगर आप चीज पसंद करते हैं, तो पनीर को इसके कर दीजे, चीज डाल लिजे, यह आपकी अपनी प प्रेड को इसके ओपर रखे हलका सब प्रेस कर देंगे, आप चाहें तो इस तरीकी से त्यारी करके रख लिजे, जब कोई आए, चढ़ाईए गैस पे दवा, और बस थोड़ा सा बटर डालेंगे, गैस का फ्लेम दो रखने, जब भी आप बटर डालें तबे पे, क्योंकि बटर जल्दी जल जाते हैं, और दीरे से सेंडविच को रख देंगे, और हलके हलके हाँ से प्रेस करते हैं, इसको सेटे हैं, बहुत सॉफ्ट प्रेड है, इसले थोड़ी थोड़ी थोट रही है, कोई बात नहीं, चलता है ये सब तो, जब पलटना हो, तो उपर भी हम देखें, और बनाएं, सबको बहुत अच्छा लगीगा, देखें, बोले थिना ब्रेड बहुत सॉफ्ट है, बस लो टू मेडियम फ्लेम में ही इसको सेखना है, आप चाहें तो टोस्टर में भी सेख सकते हैं, टेस्ट एक ही आना, बहुत अच्छा लगेगा, लो टू मेड लपेट के इसको अप्टिफिन में ले जाए, या बच्चों को दीजे, अब इसको हम करेंगे कट, आपको जो शेप पसंद हो, आप उस तरीके से कट कर सकते हैं, कोई गेस्ट आने वाला हो, इसको आप बना के बस त्यारी रखिए, फटा फट सेख लीजे, जब वर्दास् लगेगा कि मार्केट वाली स्ट्रीट स्टाइल सैंडविच है, अब सर्फ करने के पहले थोड़ा सा पनीर इसके उपर हम और ग्रेट कर देंगे, आप चाहें, अगर चीज पसंद करते हैं, तो इसके उपर चीज भी ग्रेट कर सकते हैं, यह आप अपने से पसंद कीजे कि आपको क्या अच्छा लगा है, आपके पास पनीर नहीं है, इसकिप कर दीजे, ऐसे ही चटनी डाल के सर्फ कीजे, या फिर बिना चटनी की सर्फ कीजे, अंदर चटनी तो आपने लगाये हुआ, बहुत सिंपल बनी है, कोई मसाला नहीं, कोई ताम जाम नहीं, केवल चाट मसाला है जो बच्चे पीजी वगरह में रहते हैं उनके पास चाट मसाला तो होता है बस डालिए बनाईगे ले जाए आराम से अब जब भी इसको सर्फ करना हो उसके उपर कुछ भी आप नमकीन डालीजें मेरे पास यह महींवाला सेव है मारकेट में बहुत आराम से मिलता है बस इसके उपर डालिए स्प्रेट कर दीजे और थोड़ा सा स्प्रेंग ओनियन साथ में लगाईए चिप्स मचेदार स्टेट स्टाइल सैंडविच बनके त्यार है चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसपी के साथ झाल झाल